शायद अगर चार से कुछ ज़्यादा मिलता तो सर शायद रैंकिंग बढ़िया हो जाती और मैं मेरिट में आ सकता था। सर खर्चा इसमें अराउंड ट्वेंटी लाख का मुझे ज़रूरत पड़ रहा है सर, लेकिन फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मेरा इतना नहीं है कि मैं इतना सब अकेले पे कर पाऊँ, क्योंकि हमारे समाज के जितने भी लोग हैं उनके पास Education के अलावा और कुछ भी नहीं है।
पैसे के अभाव में कोई बच्चा न पढ़े, ये डिजिटल दुनिया में, सोशल मीडिया के ज़माने में ये जाती होगी। शुभकामनाएं दीजिए गौरव को कि अपने मेरिट से जेएनयू ने रिजेक्ट किया, Germany ने स्वीकार किया।
जी।
तो ये जेएनयू का दुर्भाग्य है और थोड़ा पेशेंस रखना है। अगर सरकार दे देती तो ठीक है, अगर सरकार नहीं देगी तो समाज देगा।
नमस्कार, मैं Shambhu Kumar Singh और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। नेशनल दस्तक और AmbedkarNama के एक इनिशिएटिव देखा था और हम लोगों ने राजा चौधरी को, आप लोगों ने Pay Back to Society की आर्थिक मदद की और वो गए लंदन वकील की बैरिस्ट्री की पढ़ाई करने। मेरे साथ गौरव बौद्ध हैं, Bahujan समाज से हैं, शेड्यूल कास्ट से हैं और इन्होंने इनको Germany में मास्टर करने का पब्लिक इन रिलेशन इंटरनेशनल रिलेशनशिप में मौका मिला है। दाखिला जो है इनका मिल गया है इनको, इनके हाथ में दाखिले का चिट्ठी भी आ गई है। लेकिन अब समस्या वही है, आर्थिक समस्या है। गौरव को पैसे की ज़रूरत है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि social justice मंत्रालय दिल्ली का और केंद्र का जो मंत्रालय है वहाँ से इनको स्कॉलरशिप मिल जाए, और अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो फिर एक बार हमें आपकी मदद की ज़रूरत पड़ेगी। आज सिर्फ हम आपको गौरव को इंट्रोड्यूस करें और मैं बार बार कह रहा हूँ कि बाबा साहब ने अपने खर्चे से दर्जनों बहुजनों को विदेश भेजा था। जब तक आपके बच्चे दुनिया भर के यूनिवर्सिटी कॉलेज में नहीं पढ़ेंगे वो social justice, सामाजिक न्याय, फुले पेरियार अंबेडकर की लड़ाई को और मजबूत नहीं कर सकते हैं। गौरव, कहाँ के रहने वाले हैं?
सर मैं सबसे पहले तो सर मैं नेशनल दस्तक का धन्यवाद करना चाहता हूँ। और सर मैं शाहदरा का रहने वाला हूँ सर, दिल्ली का ही निवासी हूँ मैं।
कोई नहीं, कोई रहने वाले कहाँ के, हर आराम से बताएं। हाँ हाँ, तो ये कहाँ दाखिला मिल गया आपको?
सर ये मुझे Germany में फर्टवांगन यूनिवर्सिटी में मिला है।
हम्म
ये एमए प्रोग्राम है sir, masters international relations and cultural diplomacy में।
हम्म इससे पहले क्या पढ़ाई की आपने?
तो ये दो इससे पहले सर मेरा बैचलर भी आईआर में है sir, international relations, central university of Kerala से।
हम्म
और सर मैंने मास्टर्स किया है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से इंटरनेशनल रिलेशंस में।
हम्म
और सर मैंने इग्नू से जर्मन डिप्लोमा भी लिया है, diploma in teaching German.
हम्म JNU में भी एंट्रेंस निकाल लिया था आपने?
हाँ जी सर, मैंने जेएनयू में तीन डिपार्टमेंट में मैंने पीएचडी का वाइवा दिया है सर।
हम्म
साउथ एशियन डिपार्टमेंट में, सेंट्रल एशियन डिपार्टमेंट में और नेशनल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में।
हम्म
और मेरा स्कोर भी अच्छा था सर, एंट्रेंस एग्ज़ाम में मेरा सेवेंटी प्लस स्कोर था, लेकिन वाइवा में फिर वही
कितने कितने नंबर आए थे वाइवा में?
सर वाइवा में वही सर चार तीस में से सर चार तीस में से दो तीस में से एक सर बस।
लेकिन दाखिला नहीं हो पाया।
नहीं हो पाया सर इसी वजह से नहीं हो पाया। लेकिन अगर अ,
अच्छा चार नंबर से ज़्यादा नहीं मिला आपको वाइवा में। तीन सब्जेक्ट में आपने क्वालिफाई किया था,
नहीं सर अ, मेरे जितने भी दोस्त हैं किसी को भी सर चार से ज़्यादा नहीं मिला सर.
जो शेड्यूल कास्ट के थे।
Yes sir yes sir. तो शायद अगर चार से कुछ ज़्यादा मिलता तो सर शायद रैंकिंग बढ़िया हो जाती और मैं मेरिट में आ सकता था।
तो ये Germany में बर्लिन शहर में दाखिला हुआ है।
हाँ जी सर ये बर्लिन शहर में है सर।
तो कितने खर्चा की ज़रूरत है?
सर खर्चा इसमें अराउंड ट्वेंटी लाख का मुझे ज़रूरत पड़ रहा है सर लेकिन फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मेरा इतना नहीं है कि मैं इतना सब अकेले पे कर पाऊँ। तो इसीलिए सर मुझे आप लोगों के जितने भी व्यूअर्स हैं सर अगर अभी मैंने social justice के लिए भी अप्लाई किया है।
social justice मंत्रालय में।
हाँ जी सर उसके लिए स्कॉलरशिप के लिए भी अप्लाई किया है। तो अभी उस देखते हैं सर उसका कि आगे अगर कुछ मदद हो पाती है पॉसिबल तो जाना संभव होगा।
तो मेरे साथ प्रोफेसर Ratan Lal जी जुड़ गए हैं। राजा चौधरी को जिस तरह से इन्होंने इनिशिएट किया था और उनको आर्थिक मदद की आप लोगों ने और वो लंदन जाके पढ़ाई कर रहे हैं। सर, कैसे देख रहे हैं आप, क्या करने की ज़रूरत है?
नहीं, अच्छी मुहिम है और कम से कम हम आप मिलकर AmbedkarNama नेशनल दस्तक मिलकर साल में एक दो बच्चे की मदद कर पाएँ। तो अब राजे महाराजे बड़ौदा महाराज तो है नहीं, जो करना है समाज को करना है। ये नौजवान लड़का है, पढ़ना चाहता है, आया है, इसने अभी दो मंत्रालय में अप्लाई किया है और जैसा कि मैंने आपसे बात की, गौरव ना?
हाँ जी सर।
हाँ, तो गौरव ने दिल्ली सरकार में भी फेलोशिप का इंतज़ाम है और केंद्र सरकार में भी है। अगर सरकार से इंतज़ाम हो जाता है तो हम लोग यहाँ पे आप चाहे मैं कोई पैसा धन उगाही के लिए इकट्ठा करने के लिए नहीं Campaighn चला रहे हैं कि बच्चे को जितना ज़रूरत है उतना हो जाए, उसके बाद जो है ये चला जाए पढ़ने। और राजा वहाँ लंदन में पढ़ रहा है, उसका फीस हम लोगों ने जमा कर दी, वो अपना रहने खाने का इंतज़ाम कर रहा है वहाँ पर। तो कहने का तात्पर्य ये है कि कल आपकी मीटिंग भी है शायद और कुछ लोगों से मिलेंगे भी, अगर हो जाएगा वहाँ से इंतज़ाम तब तो समाज के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब जब हो जाएगा तब कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नहीं होगा तो सबसे पहला कंट्रीब्यूशन मेरा जाएगा इसको, इसके अकाउंट में। और इसलिए मैंने इसको बताया भी, अभी मेरे से मिला था तो मैंने कहा कि एक ऐप आता है जिसमें राजा और तमाम लोग जो है मिलाप ऐप्स, उसको आप क्रिएट कीजिए और उसको पहले आप शुरू करिए, और नहीं तो पहला कंट्रीब्यूशन मैं दूंगा इनके अकाउंट में, इनके पढ़ने के लिए जितना मेरे से बन पड़ेगा। और बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है, दस बीस लाख रुपए बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है, और मुझे लगता है कुछ इनके पेरेंट्स ही मदद करेंगे। हम्म। तो थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करेंगे तो दिल्ली के जितने लोग वो नेशनल दस्तक AmbedkarNama देख रहे होंगे, पाँच सौ दो सौ हज़ार रुपया डाल देंगे तो इनका बीस लाख पूरा हो जाएगा। तो इसलिए पैसे के अभाव में कोई बच्चा न पढ़े, ये डिजिटल दुनिया में, सोशल मीडिया के ज़माने में ये जाती होगी। और हम लोग ये काम तो वैसे सरकार को करना चाहिए था, सबको भेजना चाहिए था, या बड़े बड़े जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको भेजना चाहिए था। अब चलिए हेमंत सोरेन सरकार ने कुछ बातें सीखी, शायद हो सकता है आप ही को देख लिया हो।
हाँ, उन्होंने दर्जनों बच्चों को भेजा है।
बोले हाँ, अभी मैं अखिलेश यादव का 10-15 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहा था, तो वो भी कह रहे थे कि मैं जो छात्र हैं उनको विदेश भेजने के लिए पैसे की व्यवस्था करूंगा। तो आप जो मुहिम चला रहे हैं उसका इम्पैक्ट तो ये पड़ रहा है ना कि पॉलिटिकल क्लास भी वो बात समझ रहा है। तो आज तो इनको शुभकामनाएं, सब जितने साथी देख रहे होंगे शुभकामनाएं दीजिए गौरव को कि अपने मेरिट से जेएनयू ने रिजेक्ट किया, Germany ने स्वीकार किया।
जी।
तो ये जेएनयू का दुर्भाग्य है, ये गौरव का नहीं है। ये जेएनयू का दुर्भाग्य है कि ब्राइट छात्र को आप नहीं ले पाए। पैसे की दिक्कत है तो हम लोग थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करेंगे। मैंने आप सबके सामने मैंने वचन दिया कि पहला कंट्रीब्यूशन मेरा होगा। आपने देखा सुनीता देवी को मैंने भेजे थे,
दस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद शुरुआत की और अब उनके पास बहुत मदद पहुंची।
पहुंच गई, उनको नौकरी भी मिल गई। तो जितने साथी देख रहे हैं, छोटे छोटे बूंद बूंद से तालाब भरता है। तो पैसे के अभाव में गौरव नहीं रुकेगा, ये मैं आपको वादा ज़रूर कर सकता हूँ। और कल परसों देख लीजिए, अभी शायद आपने एक्सटेंशन के लिए भी अप्लाई किया है, तो वहाँ से बहुत कम सम, समय मिला है, एक्सटेंशन मिल जाएगा। और थोड़ा पेशेंस रखना है, अगर सरकार दे देती तो ठीक है, अगर सरकार नहीं देगी तो समाज देगा।
तो चलिए गौरव, नेशनल दस्तक की पूरी टीम की तरफ से आपको बधाई और हौसला रखिए कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं। social justice मंत्रालय में अगर आपकी पहुंच है, अगर आप लोग उससे कहीं से जुड़े हुए हैं, चाहे वो दिल्ली के social justice मंत्रालय, हमने मंत्री जी से अपॉइंटमेंट लिया है, कल ढाई बजे का समय दिया है, और केंद्रीय social justice मंत्री से भी मिलेंगे। कोशिश है कि S C, S T, O B C, minority या कोई भी मेरिट वाला बच्चा जिसको एंट्रेंस क्लियर करता हो, जो दाखिला कंफर्म कराता हो, उसको पैसे के अभाव में पढ़ाई न रुके। सोचिए, गायकवाड़ साहब नहीं होते तो बाबा साहब नहीं पढ़ पाते, साहू जी महाराज नहीं होते तो बाबा साहब की इतनी मदद नहीं होती। अब आप ही गायकवाड़ हैं, आप ही साहू जी महाराज है। Bahujan समाज जब तक पे बैठे हैं?
उसमें शंभू जी, एक तो AmbedkarNama नेशनल दस्तक की एक मुहिम है कि हम लोग कोई इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं है।
हम्म,
आप तो नेशनल दस्तक बड़ा चैनल है, AmbedkarNama तो छोटा चैनल है, अभी तो एकेडमिक फोरम है वो। साल में कम से कम एक दो बच्चा कम से कम, अब पूरे भारत का जिम्मेदारी आप नहीं ले सकते, हम नहीं ले सकते हैं।
हम्म।
एक साल में अगर एक हज़ार बच्चे आएंगे कि हमको भी भेजिए, हम नहीं कर सकते हैं।
नहीं, जो कम से कम दाखिला कंफर्म कराए।
कंफर्म नहीं, कंफर्म भी अगर सौ लोग का नहीं कर पाएंगे, तो जो दाखिल कम से कम एक दो बच्चे, चार बच्चे, साल में चार बच्चे भी हम लोग भेज देंगे दोनों ज्वाइंट एफर्ट से, तो पाँच साल में बीस बच्चों को हम लोग पढ़ा लेंगे समाज की मदद से। और ये पूरा जो अकाउंट नंबर शेयर किया जाता है वो होता है जो कैंडिडेट जो कैंडिडेट जाने वाला है उनका अकाउंट नंबर शेयर होगा, इनका ऐप शेयर होगा, उसमें ना नेशनल दस्तक का अकाउंट नंबर जाएगा उस वीडियो में, ना मेरा जाएगा, जो जाएगा कैंडिडेट का जाएगा, जो सीधे उनके अकाउंट में जाएगा।
हाँ, जो कैंडिडेट है खुद।
तो इसलिए ये एफर्ट्स करना चाहिए कि साल में दो तीन बच्चे कम से कम भेज दें, पे बैक टू सोसाइटी होगी।
बिल्कुल, मैं, मैं, मुझे कहने में कोई हिचक नहीं है। जब राजा चौधरी का पूरा मामला सामने आया था, 8 लाख का इंतजाम हो चुका था और जब सर ने मुझे कहा तो मुझे भरोसा नहीं हुआ था कि मेरे कहने पर या समाज इस तरह से कंट्रीब्यूट करेगा, लेकिन आप लोगों ने राजा चौधरी के लिए लगभग 24 लाख रुपए का समाज ने कंट्रीब्यूशन किया और मैं कह रहा हूँ कि इसका क्रेडिट AmbedkarNama को ही दीजिए, क्योंकि ये आइडिया भी उन्हीं का था। उससे पहले इस तरह के आइडिया डेवलप नहीं हुए थे, मैंने कभी कोशिश भी नहीं की थी चंदा के लिए। तो AmbedkarNama ने ये कोशिश की थी, सर से हम लोग बराबर मिलते थे तो वो कहते थे कि पढ़ाई लिखाई से ही समाज बदलेगा। तो, अ,
भाई मैं एकेडमिशियन हूँ और मुझे बार बार ये जहन में बात आती थी कि अगर महाराजा बड़ौदा नहीं होते और वो अगर फेलोशिप नहीं दिए रहते तो बाबा साहब नहीं होते।
तो बाबा साहब नहीं
और सबसे बड़ी दिलचस्पी बात यह है कि वो नौकरी छोड़कर बड़ौदा से आ गए बॉम्बे, लेकिन कभी महाराजा और बड़ौदा ने कभी उनसे पैसा वापस नहीं मांगा।
वापस नहीं मांगा।
और जब वो जो गोल में सम्मेलन में गए थे और जब मिले और अंबेडकर का भाषण सुने, उन्होंने अपने हाँ अरे वहाँ पे भाषण सुने तो उन्होंने अपने घर पे बुलाया, वो छाती लगा के रो पड़े वो, यही अंबेडकर है जिसको अपनी पत्नी को बोले।
अच्छा, बड़ौदा महाराज गायकवाड़ साहब,
और वहाँ पे बाबा साहब डिप्रेस क्लास इंस्टीट्यूट बहिष्कृत परिषद के लिए वो चंदा इकट्ठा कर रहे थे। राजे महाराजे नवाब करीब तेरह लोगों ने उनको पैसे दिए, जिसमें से फिर ये थे बड़ौदा महाराज, दरभंगा महाराज, नवाब इंदौर, बीकानेर महाराज, सबसे पैसा इकट्ठा किए। तेरह सौ पचहत्तर पाउंड उस समय इकट्ठा किए उन्नीस सौ, किस लिए? डिप्रेस क्लास इंस्टीट्यूट बनाने के लिए, बहिष्कृत हितकारिणी सभा जो छात्रों को पढ़ाने के लिए। तो वहाँ से ये मुझे आइडिया आया ना, हम हमने आपसे शेयर किया। अगर जितने हमारे साथी और सुन रहे होंगे यूट्यूबर्स, सब लोग धीरे धीरे मिलके इकट्ठा एक सिस्टम बनाएं कि एक Bahujan यूट्यूब नेटवर्क, तो दस लोग मिलेंगे तो दस बच्चे भेज देंगे, दस बच्चे भेजेंगे, इस दस साल में सौ बच्चे भेजेंगे, उसमें से नब्बे बेईमान निकल जाएगा, हम ये मान के चलते हैं। दस बच्चा भी अगर ढंग का निकलेगा तो जो कारवा शुरू हुआ था साहू जी महाराज फूले और गायक गायकवाड़ से, वो कारवा आगे बढ़ जाएगा।
तो Pay Back to Society तो आपको करना होगा। बाबा साहब ने संवैधानिक रूप से प्रावधान करवा रखा है सरकारों में। देखते हैं social justice मंत्रालय की तरफ से मदद होगी तो ठीक है, नहीं तो Bahujan समाज अपने बच्चों को अब कम से कम इतना तो समझ, हम लोग Pay Back to Society समझ गए हैं कि दस-दस रुपए का भी योगदान करेंगे तो 10 लाख 20 लाख रुपए योगदान करके और इनको Germany भेजेंगे।
जाहिर
गौरव बौद्ध है, इनका नाम है, बुद्धिस्ट फैमिली है। गौरव, आ, आ, क्या कहेंगे, आ, आपको भरोसा है कि मंत्रालय से अगर नहीं मिलता है तो समाज आपका योगदान करेगा?
हाँ जी सर, मुझे पूरा भरोसा है सर अपने आप पर और नेशनल दस्तक के और AmbedkarNama के जितने भी व्यूअर्स हैं वो मेरी मदद करेंगे। और मेरी ही नहीं, अगर मेरी जगह कोई भी you student हो, विद्यार्थी हो, कोई भी जो पढ़ने में अच्छा हो, क्योंकि हमारे समाज के जितने भी लोग हैं उनके पास Education के अलावा और कुछ भी नहीं है।
जो भी है बस शिक्षा ही है बस, और कुछ नहीं है।
चलिए आप चुनाव लड़िए, हम बच्चे भेज रहे हैं।
तो मुझे लगता है कि अगर शिक्षा के लिए अगर आगे बढ़ता है तो अपना समाज ही अपने साथ है।
शुक्रिया। तो गौरव बौद्ध हैं और अपडेट देते रहेंगे आपको, कल जल्दी ही आपको अपडेट देंगे अगर social justice मंत्रालय से मदद होती है, नहीं तो फिर आपसे हम गुजारिश करेंगे, Campaighn शुरू करेंगे।
Campaighn शुरू करेंगे।
और उम्मीद है, भरोसा है, क्योंकि हम लोग चाह रहे हैं कि Bahujan समाज जब तक पढ़ेगा नहीं तब तक आगे बढ़ेगा नहीं। जो फुले साहब ने कहा है कि विद्या बिन गति गई, गति बिन मति गई, मति बिन व्यापार गया और व्यापार बिना हम शूद्र कहलाए। तो अब बारी आप लोग के पाले में गेंद की है। जैसे ही अगर social justice मंत्रालय से मदद नहीं मिलती है तो हम गौरव को आपकी मदद से Germany ज़रूर भेजेंगे। शुक्रिया गौरव हमसे बात करने के लिए। और आप सब लोग इस वीडियो को घर घर तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए। अगर आप लोग कोई सरकारी महकमे से जुड़े हैं, किसी तरह से मदद कर सकते हैं तो गौरव बौद्ध की ज़रूर मदद कीजिए।